इस तरीके से आपने हभी तक हमारे असोसेट स्पॉंसर्स जो कुछ थे उनसे जाना बहुत सारी चीजे इसे इसमें हमारे साथ अभी है आशिश पिंडू निमबारकर जी जो डारेक्टर है निमबारकर ग्रूप अगरबती के उनको मैं बुलाना चाहती हूँ वो आए हमारे स चाहती साथ और मैं बताथू कि यह जो डेंबारकर अगरबती है बहुत अगर आपके घर पे निमबारकर ग्रूप के अगरबती तो इसको ले लीजिए और बहुत अच्छा इसका अच्छा इसका असनस और फ्रका को भी महिका हूँ सबसे पहले PCN चाइनल उनका पुरा स्टाप इम्रान सर सबसे अच्छा उन्होंने आज प्रोग्राम अरेज किया और महला की लिए कुछ चाइनल की करनी की कुछ इच्छा हुई सनमानिय यहाँ पर निरजी जेन मैं जिन्होंने बहुत अच्छा मेरा फैक्टरी का मीटिंग था इसलिए में मीस हो गया पर हम इंसानों को तो कुछ आता नहीं सब अवरत ही करती है पर आज में जब बैठा तो थोड़ा स्टडी किया कि बहुआ पर कितनी महिनत है कि कितनी महिनतों से अपनी मिसेश, अपनी मा, अपनी बहन, अपनी बच्छी ये करती है उनके लिए सबसे पहले एक बार टालिया बज़ाए और दूसरी टालिया बज़ाए आपके लिए मैं निमबल कर अगरवती इंडस्टिस क्या ओनर हूँ मैंने मेरे लाइप में बहुत टगल किया है बहुत सारी महिला मेरे से जुड़ी है बचदगट से माध्यम से कोई वीडियो है कोई जिसको कोई नहीं है ओ है लोगों ने मेरे फैक्टरी में आकर काम किया है उनको हमने सहारा दिया है बहुत सारे महिला ने हमसे जुड़के अगरबती मशीन लिये हैं कच्छा माल लिया है पक्का माल हमने उनसे वापस वी लिया है को छोटा होली लिखा हुआ दे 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 ना और उपिछकारी दे ना एक बचिया है हमारी नाकपूर में नहीं तो अकोला वर्दा बंडारा चंद्रपूर पच्छिम माराष्ट में गे सोलापूर, इचलकरंजी, कोलापूर, सावन्तवाडी, रतनागिरी वहा तक हमारी अगरबत्ती की मशीन गई है, वहा तक हमने मयलाँ को रोजगार दिया है हमारा बेसिक ही वह है कि मयलाँ को आगे करना चाहिए अभी अभी मयला दीन हुआ है और अभी 15 दिन के पहले जो मयला दीन हुआ है कितने तो भी लोगों ने हमसे हमारे फैक्टरी में आकर खुद की कंडिशन बताई है कि हमारी कंडिशन थी खराब है सर आप हेल्प कीजे हमने सब लोगों को हेल्प किया है ठीक है थोड़ा फंड लगता है पर काम अपना शुरू हो जाता है एक बार अपना काम शुरू हो गया तो अपना अपन उत्पन त्यार कर सकते हैं अपना अपन घर चला सकते हैं यह मंच बे मेरे को BCN चैनल ने आम मंत्रिंद किया मैं उनका मन से आभार वेक्त करता हूँ इसी तरह आप हमें बुलाते रहे हैं यह लोगों के साथ में केक में हाथ पकड़ी जाएंगे और सारे सारे लोग और बहले पीछ में आभार मानता हूँ हम वहां में लगते लाज़ों किया पर समप्त करता हूँ चैनल आज का लास डेजर्ट बना रहे हैं यह भी हमने होली स्पेशली है रंग रंगीला डेजर्ट जिसे आप गलास और जार दोनों में सर्व कर सकते लेकिन इसकी लाइफ केवल थी डेज की है क्योंकि हम इसमें फ्रोट्स केक और क्रीम और क्रशेस का इस्तेमाल कर रहे हैं तो सबसे पहले मैं गलास को थोड़ा सा डेकोरेट क अलग अलग कलर का इस्तेमाल करके और यह हम लोग रंग रंगीला ग्लास डेजर्ट बना रहे हैं अब मेरे पास में हैं विपिंग क्रीम जो हमने केक के उपर लगाई इसमें मैं पांच क्रश डाल रही हूं अलग अलग यानि जो हम लोग क्रश इस्तेमाल करते मालूमें न सबको मालास वगरे के जो crush आते हैं तो एक में डाल रही हूँ मैं कीवी crush एक में डाल रही हूँ मैं crush के साथ थोड़ा सा color भी डाल रही हूँ crush और थोड़ा सा green color इसे अच्छे से हम mix कर रहे हैं फिर दूसरे में डाल रही हूँ मैं strawberry crush strawberry crush के साथ हमको कोई भी color डालने की जरुवत नहीं वो अपने आप ही color अच्छा आ जाता है और इसको हम piping bag में भरेंगे और तीसरा ले रही हूं मैं orange crush और इसके साथ में हम डालेंगे थोड़ा सा orange color ने ने कौन कौन नोजल डालो नोजल और एक में डाल रही हूं मैं blueberry crush इस तरह से ये चार crush अलग-अलग डाल के और चार अलग-अलग cream तयार कर ली अब glass में मैं सबसे पहले डाल रही हूं cake का चूरा जो cake हमारा भी उपर का बच गया था हमने जो cutting करके निकाला था वो cake का चूरा हम इसमें डाल रहे हैं और इसमें मैं डालूंगी थोड़ा सा soaking जो कि sugar सिरप या पानी किसी से भी कर सकते हैं आप फिर इसके उपर थोड़ा सा डाल रही हूं मैं coconut powder desiccated coconut powder फिर इसके उपर डाल रही हूं मैं अलग-अलग कटे हुए fruits, kiwi pineapple, pineapple, अनार, यह हमने fruits पी डाल दिये, देते जाओं अब यह जो क्रीम हमने बनाई है, पाइपिंग बैग में डालके, नोजल में डाला है, और अब इसको मैं इस तरह से पाइप कर रही हूं एक कलर इसके बाद, दूसरा कलर फिर थर्ड कलर, ऐसे आप चाहो जितने कलर ले सकते हूं, उसमें कलर मिलाना पड़ेगा अब इसके उपर फिर से मैं फ्रूट्स की लेयर डालूंगी फ्रूट्स की लेयर, आप चाहो तो केक की लेयर भी डाल सकते हैं, लेकिन इसकी जो शेल्फ लाइफ है, वो मात्र तीन दिन की है यह ब्लू वाला इस तरह के जो जार डेजर्ट हैं जो लोग होम बेकर हैं, जो अपना काम करते हैं तो बची कुछी चीजों से इस तरह के जार डेजर्ट बन जाते हैं यदि आपने डीफ्रीजर वगे रख रखा है आपकी कुछ की बेकरी है तो जो चीजे हमारी बच गई हैं उनी से आप ये डेजर्ट बना कर और सेल कर सकते हो देवां से देदो देदो इसमें भी हम बीच ओ बीच ये पिछकारी लगा देंगे और इसे भी हम होले स्पेशल बना देंगे तो इस तरह से हमारा ये रंग रंगीला जार डेजर्ट तयार हो गया प्लेट और जैसा आप सब लोगों को पता है फिर भी एक बार मैं अपने तरब से बता जेती हूँ कि मुझे 24-25 साल हो गए है इस फील्ड में और एक दिन से लेके एक साल तक के कोर्सेज है मेरे हां जिसमें की इंटरनेशनल डिप्लोमा बेकरी का इंटरनेशनल डिप्लोमा है जो 6 मन्त का कोर्स है और 6 मन्त हम होटल में इंटरन्शिप कराते हैं स्टार या सेवन स्टार प्रापर्टी में बाहर इंटर्शिप कराते हैं वो पूरा केरियर ओरियेंटेट कोर्स है जिसमें आपको इंटरनेशनल डिप्लोमा मिलता है इंडियन गौर्वर्मेंट का डिप्लोमा भी मिलता है और जिससे आप यदि आउट आफ कंट्री भी जाते हैं तो भी आपको आपका वो जो सर्टिफिकेट है वो वैलिड है 81 कंट्री में और सारे छोटे-छोटे कोर्स भी एवेलेबल हैं आपके पास में मेरा शायद ब्रोशर आया भी होगा और नहीं तो आप गूगल सर्च करेंगे निराली कुकरी इंस्ट्यूट तो आपको मालूम पढ़ जाएगा सारे कोर्स होते हैं एक दिन से लेके छे महने तक के एक साल तक कोर्स सारे हैं यहाँ पर और चोटे-चोटे भी ऐसा नहीं है कि सिर्फ सिक्स मंत का ही है चार दिन का बेकरी कोर्स बीज दिन का प्रोफेशनल बेकरी कोर्स ब्राइडियल कुकरी वर्क्शॉप टीनेजर्स के लिए वर्क्शॉप दिवाली स्पेशल ऐसे करीब 70 कोर्स मेरे यहाँ पर रेगुलरली चलते हैं जो आप कभी भी जॉइन कर सकते हैं ओनलाइन ओफ लाइन दोनों भी कोर्स चालूएं अच्छा माम ने यहाँ पर सिखाया उतने ही अच्छे तरीके से आपने यहाँ पर चीजों को एंजॉइ किया बहुत सारी चीजे आपने सी की मैं आप से एक सवाल पूछना चाहती हूँ क्या ऐसे समिनार आपको चाहिए फिर एक बहुर माम से चाहिए की नहीं चाहिए चाहिए की नहीं चाहिए हाथ उपर दिखने चाहिए लास सवाल चाहिए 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 मान देखिए पब्लिक डिमांड और चाहिए उनको ऐसे समिनार आप से तो मतलब आप आपको एक प्रॉमिस करना पड़ेगा कि यह जितनी भी वुमनिया हैं उनके लेका और आप समिनार लेके आएंगी जितने बार इन बीसेन मुझे बुलाएगा मैं आऊंगी ओके लिए अभी मैं आप से इजाज़त साहूंगी थैंक यू सो मच वर बिंग इन ग्रेट ओडियंस इसके पहले मैं सभी जो इन बीसेन की टीम हैं जिन्होंने यहां पर बहुत ही ज्यादा कड़ी महनत की है उनको थ अच्छी भूमिका यहां पेदा कि उन्हें सभी की शुक्रगजार हूं मैं और इसी के साथ इस प्यारी सी महफिल को मैं प्रडाम करती हूं और थैंक यू सो मैच पो बिंग एन ग्रेट ओडियंस दिस इस वीजे दिशा साइनिंग ओफ और दे थैंक यू सो मैच